Students, welcome back to my channel conceptual biology by Manish Sharma. आज अपन पीडियाट्रिक का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है milestone, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए milestone होता क्या है। तो milestone को अगर अपन अच्छे से पढ़ें तो milestone का एक सीधा सा मतलब है कि एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स है जो कि पर्टिकुलर एज ग्रुप पे हर एक बच्चा शो करता है। अगर बच्चा नहीं कर पा रहा है तो इसका मतलब ये हुआ कि बच्चे के अंदर डेवलपमेंटल डिले है। अगर थोड़ा बहुत अल्टरेशन है तो वो कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, वो कोई डिजीज़ कंडीशन भी नहीं है, थोड़ा टाइम लग सकता है। परंतु अगर शो ही नहीं होता है, मतलब बहुत ज़्यादा टाइम पीरियड लग रहा है और बहुत ज़्यादा गैप आ रहा है, इसका मतलब हुआ कि बच्चे के अंदर milestone नहीं आ रहा है और इसका मतलब ये है कि डेवलपमेंटल डिले हो गया है, डेवलपमेंट में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, कोई डिजीज़ कंडीशन हो सकती है। तो देखिए milestone अपन पढ़ते हैं। तो milestone की सबसे पहले डेफिनेशन, तो डेफिनेशन क्या होगी milestone की? तो एक सिंपल सी डेफिनेशन है कि they are the special characteristics which are shown by a baby on a particular age group. इतनी सी सीधी सी डेफिनेशन है कि एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि एक बच्चा है वो एक पर्टिकुलर एज ग्रुप में शो करता है। अगर बच्चा नहीं करता है इसका मतलब डेवलपमेंट डिले है, ठीक है। फिर बाद में अगली जो इसके अंदर आते हैं टाइप्स, जो अगली चीज़ आती है वो आते हैं इसके टाइप्स। तो देखिए milestone के कौन कौन से टाइप्स हैं। milestone के ये चार मेन टाइप्स हैं। इसके अंदर अपन पढ़ते हैं डेवलपमेंट सॉरी milestone को। तो इसके अंदर चार टाइप्स हैं। पहला जो टाइप्स है, uh, पहला जो टाइप है इसका वो है gross motor milestone. Gross motor milestone किसको बोलते हैं अपन? जिसके अंदर मेजर मसल्स का इस्तेमाल किया जाता है आ, किसी भी एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए, उसे अपन बोलते हैं ग्रोस मोटर milestone. फिर वन अगला है fine motor milestone. Fine motor milestone अपन उसको बोलते हैं जिसके अंदर अपनी माइनर मसल्स का इस्तेमाल किया जाता है, या फिर अगर मैं सीधा सा कहूँ तो अपनी फिंगर्स का इस्तेमाल किया जाता है फाइन मोटर milestone में। फिर वन अगला आता है सोशल milestone. सोशल milestone का मतलब ये हुआ कि जब बच्चा सोशल सोशली एक तरीके से अगर अपन कहें सोशल इंटरेक्शन करता है, सोसाइटी के साथ साथ में इंटरेक्शन करता है, तो उस समय धीरे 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 बच्चा सोसाइटी के साथ में अच्छे से इंटरेक्ट कर पाता है। तो उस टाइम के जो milestone है उन्हें अपन बोलते हैं सोशल milestone. अगला आता है लिंगुअल। लिंगुअल milestone का मतलब होता है कि जो लैंग्वेज का इस्तेमाल, जैसे कि बच्चे ने शुरू में जब बच्चा बोलना स्टार्ट करता है तो शुरू में वो बड़बड़ाता है, फिर बाद में आगे जाके कुछ शब्द बोल पाता है, कुछ वर्ड बोल पाता है, फिर बाद में पूरा सेंटेंस बोल पाता है, फिर बाद में एक पोएम सुना पाता है, फिर बाद में एक स्टोरी सुना सकता है बच्चा। तो इस तरीके से अपन इसके अंदर लिंगुअल milestone में पढ़ेंगे, ठीक है। अब अपन अकेले ग्रोस मोटर milestone को पढ़ेंगे। मोटर milestone को देखिए, ग्रोस मोटर milestone क्या होते हैं। ग्रोस मोटर milestone जिसके अंदर अपन मेजर मसल्स का इस्तेमाल करते हैं उसे अपन ग्रोस मोटर milestone बोलते हैं। कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म करता है जब बच्चा तो वो अपनी मेजर मसल्स का इस्तेमाल करता है और फिर बाद में उस एक्टिविटी को परफॉर्म कर लेता है, इसी को अपन बोलते हैं ग्रोस मोटर milestone. इसके अंदर मंथ के हिसाब से दे रखे हैं कि अलग अलग मंथ पे कौन कौन से milestone आते हैं, वो अपन डिस्कस करेंगे यहाँ पे। तो देखिए, सबसे पहला ज़ीरो से थ्री मंथ का जो टाइम पीरियड रहता है, इसके अंदर बच्चे का हेड लेग देखने को मिलता है। कहने का मतलब है कि जब अपन बच्चे की नेक को सपोर्ट करके रखते हैं तो बच्चा ठीक है, अगर सपोर्टिव हैंड को अगर अपन हटा लेते हैं तो बच्चे की नेक है वो लेग देखने को मिलता है, ठीक है। यह हुआ ज़ीरो से थ्री मंथ का milestone. फिर बाद में थ्री मंथ के ऊपर जो बच्चा है तीन महीने का जब होता है तो उसके अंदर नेक होल्डिंग आती है। बच्चे की जो मसल है नेक की वो मैच्योर होती है और बच्चे के अंदर नेक होल्डिंग पाई जाती है। बच्चे की गर्दन अब नीचे नहीं गिरेगी, बच्चा अपनी नेक को होल्ड कर सकता है, ठीक है। थ्री मंथ का milestone. फिर बाद में फाइव मंथ का milestone है रोल्स ओवर। रोल्स ओवर का मतलब होता है कि बच्चे को अगर सुपाइन पोजीशन में रखा जाए तो वो क्या हो सकता है, प्रोन पोजीशन में जा सकता है। अगर प्रोन पोजीशन में है तो वो सुपाइन पोजीशन में आ सकता है। इसे अपन बोलते हैं रोल्स ओवर। ये फाइव मंथ का milestone. फिर वहाँ छः महीने का milestone है जिसके अंदर बच्चा क्या करेगा कि सपोर्ट लेके और बैठ सकता है। सपोर्ट लेके बच्चा बैठ सकता है। यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है सिट विद सपोर्ट। उसके साथ साथ में बच्चा ट्राइपॉड पोजीशन लेता है। सिक्स मंथ पे बच्चा ट्राइपॉड पोजीशन लेता है। फिर बाद में सात महीने का जो बच्चा होता है वो क्या कर सकता है, क्रीप सॉरी क्राउलिंग करता है। क्राउलिंग का मतलब होता है अबडोमन के ऊपर वॉक करना, अबडोमन के ऊपर वॉक करना, जैसे कि जैसे रेंगते हैं उस हिसाब से बच्चा सात महीने का एक्ट करता है। फिर बाद में आठ महीने का जो बच्चा होता है वो आठ महीने वाला बच्चा है वो बिना किसी सपोर्ट के बैठ सकता है। आठ महीने का बच्चा बिना किसी सपोर्ट के बैठ सकता है। नौ महीने का जो बच्चा है वो क्रीप करना सीख जाता है। क्रीप करने का मतलब है अबडोमन को अपन अबडोमन को ऊपर कर लेगा और घुटने के बल चलना स्टार्ट कर देगा नौ महीने का बच्चा। और दस से ग्यारह महीने का जो बच्चा है वो सपोर्ट लेके और खड़ा हो सकता है, स्टैंड कर सकता है सपोर्ट के साथ में दस से ग्यारह महीने का बच्चा। बारह महीने का जो बेबी है वो क्या करेगा, आ, किसी आ, बिना किसी सपोर्ट के बिना किसी सपोर्ट के वो खड़ा हो सकता है। उसे अपन ट्वेल्व मंथ का बच्चा, जो ट्वेल्व मंथ का बच्चा है वो आ, बिना किसी सपोर्ट के खड़ा हो सकता है, ठीक है। और बियर लाइक वॉक देखने को मिलती है जब उसके हाथ छोड़े जाते हैं और तो वो क्या करता है, ऐसे चलता है जैसे बियर चलता है, भालू जैसे चलता है, उस हिसाब से इसमें बियर लाइक वॉक देखने को मिलती है बारह महीने पे, ठीक है। फिर बाद में अगले जो milestone है वो आपका आ गया फिफ्टीन मंथ का milestone. पंद्रह महीने का जो बच्चा होगा वो क्या कर सकता है कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्टैंड ही कर रहा है सिर्फ, यहाँ पे वॉक भी करना स्टार्ट कर देगा बच्चा, अब चलना भी स्टार्ट कर देगा। पंद्रह महीने का बच्चा है वो चल भी सकता है, ठीक है। हाँ, यहाँ पे बियर लाइक वॉक है परंतु यहाँ पे बिल्कुल नॉर्मल वॉक है। और फिर बाद में क्रीप वेल, क्रीप मतलब जो घुटने के बल चल रहा था वो बहुत ही अच्छे से चल पा रहा है बच्चा। फिर बाद में अठारह महीने का जो बच्चा है, अठारह महीने का जो बच्चा है वो क्या कर सकता है, एक तो कैन अप स्टेयर करने का मतलब है कि सीढ़ियाँ चढ़ सकता है बच्चा, ठीक है, क्रीप अप स्टेयर। और परंतु ये याद रखिएगा, ये अपने पैरों का उस हिसाब से इस्तेमाल करके जैसे अपन चढ़ अपन सीढ़ियाँ चढ़ते हैं वैसे नहीं चढ़ पाएगा, चढ़ेगा परंतु क्रीप करके चढ़ता है, ठीक है। और can run, अब 18 महीने का बच्चा रन कर सकता है, परंतु जब सीढ़ियों पे चढ़ेगा तो घुटने के बल ही चढ़ेगा, ठीक है। फिर बाद में 24 मंथ का बच्चा, 24 मंथ का बच्चा अपने दोनों पैरों का इस्तेमाल करते हुए और सीढ़ियों पे चढ़ता है और इस तरह से चढ़ेगा, जैसे एक सीढ़ी है उसके ऊपर अपने दोनों पैर लेके आएगा पहले, फिर बाद में अगली वाली सीढ़ी होगी उसके ऊपर दोनों पैर लेके आएगा, अल्टरनेट फिट का इस्तेमाल नहीं करता है चौबीस मंथ का। फिर तीस मंथ का adult up stair, adult up stair का मतलब होता है कि अपने अल्टरनेट पैरों का इस्तेमाल करते हुए, अलग अलग पैर का इस्तेमाल करते हुए अप स्टेयर जाएगा, ठीक है। फिर वहाँ थर्टी सिक्स मंथ या फिर थ्री ईयर का वो जो बच्चा होगा वो ट्राई साइकिल, जो तीन पहियों का, तीन पहियों की जो साइकिल आती है वो इस्तेमाल कर सकता है, उसे चला सकता है बच्चा। और यहाँ पे डाउन स्टेयर भी आ सकता है बच्चा। यहाँ पे बच्चा सिर्फ ऊपर जा रहा था, नीचे नहीं आ पा रहा था, परंतु अब यहाँ पे बच्चा नीचे भी आ रहा है। पर इतना ध्यान रखिएगा यहाँ पे अल्टरनेट फिट का इस्तेमाल नहीं करता नीचे आते हुए। आ तो सकता है नीचे, यहाँ पे तो आ ही नहीं सकता था, यहाँ पे आ तो सकता है डाउन स्टेयर, परंतु अपने दोनों पैरों का एक साथ इस्तेमाल करते हुए, ठीक है। फिर वहाँ चार साल का बच्चा है वो हुप्स, हुप्स का मतलब होता है लंगड़ी टांग खेलना, ठीक है, वो कर सकता है। डाउन स्टेयर आ सकता है, चार साल का बच्चा डाउन स्टेयर भी आ सकता है अपने अलग अलग पैरों का इस्तेमाल करते हुए, अल्टरनेट फिट का इस्तेमाल करता है यहाँ पे, ठीक है। फिर वहाँ पाँच साल का बच्चा वो स्कीपिंग कर सकता है। स्कीपिंग का मतलब होता है रस्सी कूदना, उसको बोलते हैं अपन स्कीपिंग। अब अगली वीडियो में अपन पढ़ेंगे फाइन मोटर milestone.